Good morning everyone. चलो बच्चे, एक न्यू सेक्शन हम आज करते हैं आपका सेक्शन 68, जो कि बात करता है बाय बैक ऑफ सिक्योरिटीज की। तो बेटा कल हमने सेक्शन 67 पढ़ा था ना, जो कहता था कि कोई भी कंपनी अपने शेयर्स को बाय बैक नहीं कर सकती है, मतलब कोई भी कंपनी अपने शेयर्स को मार्केट से परचेज नहीं कर सकती है। बट बेटा अगर सेक्शन 68 की कंडीशंस कंप्लाई होती हैं तो कंपनी अपनी सिक्योरिटीज को बाय बैक कर सकती है। तो आप एक तरह से कह सकते हो कि जो सेक्शन 68 है ना, वो सेक्शन 67 का एक एक्सेप्शन है। ठीक है, चलो ध्यान से मेरी बातें सुननी है बेटा। बेटा पहले एक बात बताओ, मेरी बात ध्यान से सुनना जो मैं कहूंगा। सबसे पहले उसने यहां पर दिया है सोर्सेज ऑफ बायबैक। ध्यान से सुनना बेटा, एक बात बताओ, जब आप अपने शेयर्स को, अपनी सिक्योरिटीज को बायबैक करोगे, ठीक है, तो जिससे बायबैक करोगे उसे आपको पैसा देना पड़ेगा बेटा। तो अगर मैं कंपनी हूं, मैंने आपको शेयर्स इश्यू कर रखे हैं, मैंने आपसे वो शेयर्स बायबैक करे, बायबैक मतलब खरीद लिए, तो मुझे आपको पैसा देना पड़ेगा। मेन बात है बेटा, कंपनी के पास देने के लिए पैसा कहां से आएगा? चलो पढ़ते हैं बेटा, समझते हैं। सेक्शन 68, कंपनी के पास पैसा कहां से आएगा? Sources of buyback. Buyback करने के लिए कंपनी के पास पैसा कहां से आएगा? तो बेटा कंपनी सबसे पहले तो क्या कर सकती है, कंपनी के पास जो फ्री रिजर्व्स पड़े हैं, जैसे general reserve, profit and loss account, तो सम, कंपनी सबसे पहले तो अपने फ्री रिजर्व्स को क्या कर सकती है, यूटिलाइज। ठीक है, अच्छा आपने सेक्शन 52 पढ़ा है बेटा सिक्योरिटीज प्रीमियम के बारे में, जो बताता था utilization of securities premium. Security premium can also be utilized for buyback of shares. तो आप चाहो तो सिक्योरिटीज प्रीमियम को भी यूटिलाइज कर सकते हो। एज पर सेक्शन 52 आप सिक्योरिटीज प्रीमियम को यूटिलाइज कर सकते हो, ठीक है। लेकिन बेटा अगर आपके पास, अगर आपके पास प्रॉफिट्स इनसफिशिएंट हैं, सफिशिएंट प्रॉफिट्स अवेलेबल नहीं हैं, तो आप मार्केट में बेटा सिक्योरिटीज इशू करके पैसा रेस कर सकते हो। मतलब proceeds of fresh issue of securities. आप मार्केट से पैसा, आपको पैसा रेस करना है ना बेटा, कैसे रेस करोगे? अगर मेरे पास इनसफिशिएंट प्रॉफिट्स है तो मैं मार्केट से पैसा रेस कर लेता हूं। कैसे? By making a fresh issue of securities. तो ये तीन तरीके हैं जिनसे आप पैसा रेस कर सकते हो। कॉपी करो बेटा, ठीक है, आगे चलें। फिर उसने कहा है however buyback shall not be made out of an earlier issue of same kind of shares or other specified securities. बेटा एक बात समझना, उन्होंने साफ-साफ कहा था कि फ्रेश इशू होना चाहिए, फ्रेश इशू बेटा, फ्रेश इशू होना चाहिए। अब आपके, आपने पहले कभी, पहले कभी कोई शेयर्स या सिक्योरिटीज इशू करे थे, उसका पैसा पड़ा हुआ है कंपनी के पास, क्या कंपनी उस पैसे को यूटिलाइज कर सकती है क्या? नहीं कर सकती बेटा, फ्रेश इशू होना चाहिए शेयर्स का। तो अर्लियर इशू को आप यूटिलाइज नहीं कर सकते, ठीक है। कॉपी कर लो ये, चलो आगे चलें। अब ध्यान से देखना है बेटा। बेटा अगली शर्त क्या है? Authorization in articles of association is required for buyback. तो ठीक है, जब तक आर्टिकल्स आपको ऑथराइज नहीं करेगा आप बायबैक नहीं कर सकते बेटा। अब ये इंपॉर्टेंट एक डिस्कशन करूंगा बेटा, resolution for buyback and limits on buyback. अब सुनना बेटा, ध्यान से सुनना। रेजोल्यूशन एंड लिमिट्स बेटा इंपॉर्टेंट केस है, एंड लिमिट्स फॉर बायबैक।
Resolution and limits for buyback. आपको पता है बेटा, बायबैक के लिए, बायबैक के लिए कंपनी चाहे तो स्पेशल रेजोल्यूशन भी पास कर सकती है और बायबैक के लिए अगर कंपनी चाहे तो बोर्ड रेजोल्यूशन भी पास कर सकती है। तो बायबैक के लिए कंपनी चाहे तो स्पेशल रेजोल्यूशन पास कर सकती है, चाहे तो बोर्ड रेजोल्यूशन पास कर सकती है। आप कहोगे सर फिर कौन सा पास कब करना है? वो डिपेंड करता है बेटा कंपनी कितना बायबैक करना चाहती है, ज्यादा बायबैक करना चाहती है या कम बायबैक करना चाहती है। बेटा अगर ज्यादा बायबैक करना चाहती है ना तो शेयर होल्डर्स की परमिशन लगेगी, मतलब स्पेशल रेजोल्यूशन। लेकिन अगर कम बायबैक करना है तो शेयर होल्डर्स की परमिशन लेने की जरूरत नहीं है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की परमिशन ले लो, काम चल जाएगा बेटा। तो याद रखना स्पेशल रेजोल्यूशन पास होगा अगर ज्यादा बायबैक करना है, बोर्ड रेजोल्यूशन पास होगा अगर कम बायबैक करना है। ठीक है, अब मैं आपको थोड़ा सा जरा बताता हूं, ध्यान से सुनना बेटा। बेटा अगर कंपनी, अगर कंपनी, ध्यान से सुनना, अगर कंपनी स्पेशल रेजोल्यूशन पास करती है ना, स्पेशल रेजोल्यूशन, तो बेटा मैक्सिमम बायबैक, अगर कंपनी स्पेशल रेजोल्यूशन पास करती है तो मैक्सिमम बायबैक, मैक्सिमम बेटा कितना हो सकता है? 25% of paid up capital plus free reserves. बेटा इससे ज्यादा आप बायबैक नहीं कर सकते। मैक्सिमम बेटा आप बायबैक कर सकते हो 25% ऑफ पेड अप कैपिटल और फ्री रिजर्व्स। ठीक है, एक और कंडीशन बना दूं बेटा, और, और, और 25% of number of shares outstanding, 25% of number of shares outstanding. मैं अभी आपको ना एक एग्जांपल देके समझा देता हूं। Which ever is less, maximum इतना बायबैक कर सकती है बेटा कंपनी। कॉपी कर लो, फिर मैं आपको एक एग्जांपल देके बताता हूं।
बेटा थोड़ा जरा ना नीचे एक एग्जांपल लिखो बेटा, इसके नीचे एक बैलेंस शीट जरा मैं कंपनी की बना रहा हूं, सिंपल सी एक बैलेंस शीट। बैलेंस शीट में इक्विटी शेयर कैपिटल स्टैंड कर रही है 1 lakh shares at the rate of rupees 10 each, 10 lakh, और फ्री रिजर्व स्टैंड कर रहे हैं 2 लाख के। ठीक है, ये मैंने आपको बैलेंस शीट दे दी बेटा। बेटा कंडीशन क्या है, मैक्सिमम बायबैक कितना हो सकता है? 25% of paid up capital plus free reserves. तो 25% ऑफ 10 लाख प्लस 2 लाख, यानी बताओ बेटा कितना आ गया ये, कितना आ गया ये 25% ऑफ 3 लाख। तो बेटा ये आ गया आपका, मतलब पहली कंडीशन के हिसाब से मैक्सिमम बायबैक आप कितना कर सकते हो, 3 लाख। अभी सुनना बेटा, ये जो 3 लाख आया है ना, ये तो रुपीस आया है। रुपीस मतलब इतने रुपए का बायबैक आप कर सकते हो, इतने रुपए का बायबैक। तो अगर रुपीस में आंसर निकालना है तो 3 लाख आ गया। अगर मैं पूछूँ कितने शेयर्स बायबैक कर सकते हो, रुपीस में नहीं चाहिए आंसर, नंबर ऑफ शेयर्स में आंसर चाहिए। तो बेटा इसको, इस फिगर को, इस फिगर को बेटा डिवाइड कर देना by buyback price per share. इस फिगर को डिवाइड कर देना by buyback price per share. और सपोज, सपोज क्वेश्चन में बेटा बायबैक प्राइस पर शेयर आपको गिवन है 15 रुपए, मतलब, मतलब, मतलब कंपनी एक शेयर कितने रुपए का बायबैक कर रही है, 15 रुपए का। तो मुझे बताओ 3 लाख रुपए के शेयर्स बायबैक करने हैं और एक शेयर 15 रुपए का बायबैक कर रही है, तो नंबर ऑफ शेयर्स कितने आ गए बेटा, 20,000 शेयर्स क्या हो सकते हैं बायबैक। फर्स्ट कंडीशन के हिसाब से बेटा बात समझ आई, 3 लाख रुपए के शेयर बायबैक कर रही है, डिवाइड बाय एक शेयर 15 रुपए का बायबैक कर रही है, तो 20,000 शेयर कंपनी क्या कर सकती है बायबैक, फर्स्ट कंडीशन के हिसाब से। और और, और बेटा सेकंड कंडीशन के हिसाब से आप कितना बायबैक कर सकते हो? 25% of number of shares outstanding. तो 25% ऑफ, बेटा बैलेंस शीट में शेयर्स कितने स्टैंड कर रहे थे बेटे? 1 लाख शेयर ना, तो 1 लाख का 25% तो कितना हो गया? 25,000 शेयर्स आप क्या कर सकते हो? बायबैक। दोनों में से which ever is lower. तो बताओ कंपनी कितना बायबैक कर सकती है? मैक्सिमम 20,000। तो maximum shares that can be bought back, that can be bought back is 20,000 shares. इससे ज्यादा बेटा कंपनी बायबैक नहीं कर सकती by passing a special resolution, by passing a special resolution. बात समझ आई बेटा सबको? तो अगर कंपनी स्पेशल रेजोल्यूशन पास करती है तो मैक्सिमम बायबैक कंपनी कितने शेयर्स का कर सकती है बेटा? 20,000 शेयर्स का, उससे ज्यादा नहीं। कॉपी करो इसे। समझ आया बेटा दोनों कंडीशंस, दोनों में से which ever is lower. ये चैप्टर है बेटा पूरा आपके ग्रुप 2 में, अकाउंट्स में ना, कॉपी कर लो पहले इतना। अच्छा अब सुनो बेटा, सुनो सुनो, पहले बताओ ये बात समझ आई, ठीक है। अब सुनो बेटा, बेटा अब उन्होंने कहा लेकिन अगर कंपनी बोर्ड रेजोल्यूशन पास करती है, मतलब शेयर होल्डर्स का कंसेंट नहीं लेती है, तो उस केस में company maximum buyback, maximum buyback कितना कर सकती है? Maximum 10% of paid up capital plus free reserves, इससे ज्यादा नहीं कर सकते। तो हमारे वाले केस में बताओ बेटा, 10% ऑफ पेड अप कैपिटल क्या थी? 10 लाख, फ्री रिजर्व्स 2 लाख, तो 12 लाख का 10% मतलब 1,20,000 रुपीस के शेयर्स बायबैक कर सकती है। ये 1,20,000 रुपीस के शेयर हैं। अगर मैं नंबर ऑफ शेयर्स निकालूं, number of shares that can be bought back, तो इसको क्या करना पड़ेगा बेटा, डिवाइड करना पड़ेगा बायबैक प्राइस से। तो एक बार बताओ, एक लाख बीस हजार रुपए के शेयर्स आप बायबैक कर सकते हो, डिवाइड बाय एक शेयर पंद्रह रुपए का बायबैक हो रहा है, तो मैक्सिमम आप आठ हजार शेयर्स क्या कर सकते हो बायबैक, इससे ज्यादा नहीं। तो बेटा याद रखना, अगर बोर्ड रेजोल्यूशन पास करते हो तो आठ हजार से ज्यादा बायबैक नहीं कर सकते, अगर स्पेशल रेजोल्यूशन पास करते हो तो मैक्सिमम बीस हजार शेयर्स आप बायबैक कर सकते हो। कॉपी कर लो। क्लियर हुआ सबको? चलें, अच्छा आगे देखो बेटा। अब ये देखो बेटा, एक बार बताओ, स्पेशल रेजोल्यूशन की मैं बात कर रहा हूँ, स्पेशल रेजोल्यूशन बेटा कहाँ पर पास होता है? जनरल मीटिंग में। और जनरल मीटिंग से पहले आपको मेंबर्स को क्या देना पड़ता है? नोटिस। तो जो जनरल मीटिंग का नोटिस आप भेजोगे ना मेंबर्स को, उस नोटिस के साथ अटैच होके जाएगी एक एक्सप्लेनेटरी स्टेटमेंट। बेसिक वर्ड्स में बोलूं तो एजेंडा, मीटिंग का एजेंडा, कि ये मीटिंग किस पर्पस के लिए होल्ड करी जा रही है। तो देखो, notice of general meeting in which special resolution is to be passed shall be accompanied by an explanatory statement. तो नोटिस के साथ आप एक एक्सप्लेनेटरी स्टेटमेंट लगा के भेजोगे जिसमें क्या-क्या मेंशन्ड होगा, all material facts, necessity for buyback, मतलब ऐसी क्या जरूरत पड़ गई कि आपको बायबैक करना पड़ा। अच्छा, class of securities to be bought back, class of securities मतलब आप शेयर्स बायबैक कर रहे हो, आप बॉन्ड्स बायबैक कर रहे हो, आप Debentures बायबैक कर रहे हो, कौन सी सिक्योरिटी आप बायबैक कर रहे हो, amount to be invested under buyback. जैसे बताओ हमारे वाले केस में बेटा मैक्सिमम, मैक्सिमम तीन लाख रुपए बायबैक में इन्वेस्ट हो सकता है मैक्सिमम, इससे ज्यादा तो हो ही नहीं सकता ना। आपको नोटिस में लिखना है, एक्सप्लेनेटरी स्टेटमेंट में लिखना है आप कितना इन्वेस्ट कर रहे हो, तीन लाख से ज्यादा तो हो ही नहीं सकता। आप कितना कर रहे हो, ढाई लाख कर रहे हो, दो लाख कर रहे हो, दो लाख अस्सी हजार कर रहे हो, आप कितना अमाउंट बायबैक में इन्वेस्ट कर रहे हो। और time limit for completion of buyback, ये बायबैक कितने समय के अंदर अंदर कंप्लीट हो जाएगा, इस पे मैं आगे डिस्कशन करूँगा आपसे। ये पाँच चीजें उस एक्सप्लेनेटरी स्टेटमेंट में क्या करी जाएँगी, मेंशन करी जाएँगी। ठीक है, अच्छा, अगला एक बड़ा इंपॉर्टेंट डिस्कशन मैं आपसे कर रहा हूं बेटा, डेट इक्विटी रेशियो। बेटा सुनना बेटा, उन्होंने पता है क्या कहा है? उन्होंने कहा है बायबैक करने के बाद, सिक्योरिटीज को बायबैक करने के बाद, मैं दोबारा बोल रहा हूं, सिक्योरिटीज को बायबैक करने के बाद debt equity ratio should be at least two is to one. मतलब debt equity ratio after buyback, after buyback आपको कितना मेंटेन करना है बेटा? टू इज टू वन का रेशियो आपको मेंटेन करना है एटलीस्ट आफ्टर बायबैक। मतलब सिंपल वर्ड्स में बोला जाए तो debt should be twice of equity at least. Point बताओ, बात समझ आई बेटा? ठीक है, मैं आपको ना फॉर्मूले बना के बताता हूं एक, सुनो। Debt equity ratio after buyback, बेटा एक बात बताओ, डेट इक्विटी रेशियो का क्या फॉर्मूला होगा? डेट डिवाइड बाय इक्विटी, नाम से पता चल रहा है ना बेटा, डेट इक्विटी रेशियो मतलब डेट डिवाइड बाय इक्विटी। ठीक है, अब बेटा ये जो वर्ड डेट है ना बेटा, ये जो वर्ड डेट है इसमें हर तरह का डेट आ जाता है बेटा। लॉन्ग टर्म डेट आ जाता है जैसे Debentures हो गया, बैंक लोन हो गया। शॉर्ट टर्म डेट आ जाता है बेटा जैसे क्रेडिटर्स हो गए, बिल्स पेबल हो गए, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस हो गए। तो हर तरह का डेट आ जाता है, long term, short term, secured, unsecured, सब तरह का डेट आ जाता है बेटा। डिवाइड बाय क्या है? इक्विटी। और जब मैं इक्विटी बोलता हूं तो इक्विटी से मेरा मतलब है equity share holders funds. Point बताओ क्लियर? तो एक बात पता है उन्होंने क्या, और ये मेरे को एक बात बताओ, सुनो, उन्होंने कहा है debt equity ratio, debt equity ratio after buyback कितना रखना है? एटलीस्ट टू इज टू वन रखना है। बायबैक के बाद की बात कर रहा हूं। इसका मतलब, इसका मतलब जो डेट है ना, that must be at least twice of equity, या आप कह लो twice of equity share holders funds.
बाय बैक के बाद debt must be at least twice of equity share holders funds. तो आपको बाय बैक कुछ इस हिसाब से करना है कि ये कंडीशन का कॉन्ट्रावेंशन ना हो, मतलब debt equity ratio after buyback should be maintained at two is to one at least. Copy कर लो बेटा। बेटा प्रैक्टिकली करके दिखाऊंगा आपको, लेकिन ग्रुप टू में चैप्टर है बेटा पूरा बायबैक पे, कॉपी कर लो फिलहाल। समझ आ गया? चलो बेटा, बाकी इसमें क्या है, however central government may by order, may by order notify a higher ratio for any class or classes of company. तो बेटा वैसे एक बार बताओ, ideal, ideal, ideal debt equity ratio कितनी मानी जाती है बेटा? टू इज टू वन, इसको आइडियल माना जाता है। बट सेंट्रल गवर्नमेंट अगर चाहे तो वो एक हायर रेशो प्रिस्क्राइब कर सकती है। सेंट्रल गवर्नमेंट के पास ये पावर है कि वो debt equity ratio higher than two is to one prescribe कर सकती है। ठीक है बेटा, समझ आ रहे हैं सारे पॉइंट्स? अच्छा, अगला point, fully paid shares. All the securities for buyback must be fully paid. बेटा एक बात याद रखना, पार्टली पेड सिक्योरिटीज का बायबैक नहीं हो सकता है। सिक्योरिटीज जो आप बायबैक करना चाहते हो बेटा वो फुली पेड होनी चाहिए, पार्टली पेड नहीं होनी चाहिए। फिर time period for which offer shall remain open. बेटा एक बात याद रखना, एक बात याद रखना, ये जो ऑफर है ना, बायबैक का जो ऑफर है, ये बेटा मिनिमम, मिनिमम पंद्रह दिनों के लिए और ये ऑफर मैक्सिमम थर्टी डेज के लिए ओपन रहेगा। मतलब ऑफर को एक्सेप्ट करने के लिए आपको कम से कम, कम से कम पंद्रह दिन देने हैं और ज्यादा से ज्यादा थर्टी डेज आप दे सकते हो। तो ये ऑफर पंद्रह दिन से ज्यादा के लिए और तीस दिन से कम के लिए क्या रहेगा, ओपन। मतलब एक्सेप्टेंस देने के लिए, एक्सेप्ट करने के लिए आप कितना समय दोगे? कम से कम 15 दिन दो और ज्यादा से ज्यादा 30 days. However, if all members of a company agree, all लिखा हुआ है बेटा, अगर सारे के सारे मेंबर्स अपना कंसेंट दे देते हैं ना, तो offer for buyback may remain open for a period less than 15 days. तो उस केस में ऑफर 15 दिनों से कम के लिए भी ओपन रह सकता है, से 10 दिनों के लिए। वैसे बेटा आप 10 दिनों के लिए ऑफर को ओपन नहीं रख सकते, that will be contravention of section 68। But अगर सारे मेंबर्स अपना कंसेंट दे देते हैं तो ऑफर 10 दिनों के लिए भी ओपन रखा जा सकता है। पॉइंट आया सबका? अगला, completion of buyback. The buyback shall be completed within 1 year of passing of resolution for buyback. बेटा एक बात याद रखना, रेजोल्यूशन पास होने के एक साल के अंदर अंदर आपको बायबैक, पूरा बायबैक बेटा कंप्लीट करना ही पड़ेगा, नहीं तो वो जो रेजोल्यूशन था ना वो इनवैलिड हो जाएगा और आपको दोबारा से एक रेजोल्यूशन पास करना पड़ेगा। और जब मैं वर्ड रेजोल्यूशन बोल रहा हूं तो उसमें स्पेशल रेजोल्यूशन और बोर्ड रेजोल्यूशन दोनों आ गए बेटा। तो याद रखना इन रेजोल्यूशन की वैलिडिटी पीरियड कितनी है बेटा? वैलिडिटी पीरियड फॉर रेजोल्यूशन कितनी है? एक साल। तो रेजोल्यूशन पास होने के एक साल के अंदर अंदर आपको बायबैक कंप्लीट करना पड़ेगा, नहीं तो वो रेजोल्यूशन इनवैलिड हो जाएगा बेटा। बायबैक फ्रॉम हुम, बेटा एक बात याद रखना, कंपनी बायबैक ना, कंपनी सिक्योरिटीज को बायबैक, शेयर्स को बायबैक तीन लोगों से कर सकती है बेटा। कंपनी शेयर्स को बायबैक एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स से कर सकती है, एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स से कर सकती है, या फिर एम्प्लॉय से भी बायबैक कर सकती है बेटा, एम्प्लॉय से भी बायबैक कर सकती है। कौन से एम्प्लॉय से? जिनको शेयर्स इश्यू करे गए थे under employ stock option scheme.
है ना। तो जिनको आपने shares employ stock option scheme के तहत इश्यू करे थे उनसे बायबैक कर सकती है, या फिर कंपनी मार्केट से, मार्केट से मतलब पब्लिक से शेयर्स को क्या कर सकती है, बायबैक, या फिर पब्लिक से क्या कर सकती है, बायबैक। तो मुझे एक बार दोबारा बता दो बेटा, कंपनी किस किस से बायबैक कर सकती है? एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स से, एम्प्लॉइज से जिनको शेयर्स अलॉट करे गए थे एम्प्लॉय स्टॉक ऑप्शन स्कीम के तहत, या फिर बाजार से, पब्लिक से सिक्योरिटीज को क्या किया जा सकता है, बायबैक किया जा सकता है। अच्छा, अगला आता है डिक्लेरेशन ऑफ सॉल्वेंसी। बेटा एक बात याद रखना, बाय बैक के बाद, बाय बैक के बाद जो कंपनी होती है ना बेटा, एक बात सुनो, कंपनी ने कैश, कंपनी के पास कैश था, कंपनी ने उस कैश से अपनी सिक्योरिटीज को क्या कर लिया, बाय बैक। तो कैश तो गया कंपनी के पास से, कैश तो गया, तो आपको ना, आपको आरओसी को, आरओसी को एक डिक्लेरेशन देना पड़ेगा, एक डिक्लेरेशन देना पड़ेगा। किस चीज का डिक्लेरेशन देना पड़ेगा? कि बायबैक करने के बाद हमारी कंपनी की लिक्विडिटी पोजीशन अफेक्ट नहीं हुई है, मतलब हमारी फाइनेंशियल पोजीशन अभी भी, अभी भी बायबैक करने के बाद भी हमारी financial position, liquidity position strong है, हमारे पास सफिशिएंट कैश है, अभी भी बायबैक के बाद भी हमारे पास सफिशिएंट कैश है in order to pay our liabilities. तो बेटा ये डिक्लेरेशन देना बहुत जरूरी है, क्योंकि आप एक बात समझो, एक बात समझो, कंपनी के पास जितना कैश था, जितना कैश था, उस कैश से कंपनी ने सारी की सारी सिक्योरिटीज को क्या कर लिया, बायबैक। अब सोचो कंपनी के पास कैश खत्म हो गया, अब कल को लायबिलिटीज को पैसा देना पड़ेगा तो कंपनी कहां से देगी, तो लायबिलिटीज को तो नुकसान हो जाएगा ना। तो आरओसी ने, गवर्नमेंट ने क्या कहा, गवर्नमेंट ने कहा हमें सबूत दो कि बायबैक के बाद, बायबैक के बाद आपकी लिक्विडिटी पोजीशन अफेक्ट नहीं हुई है, आपके पास सफिशिएंट कैश अभी भी है to pay off your liabilities. This is known as declaration of solvency. ठीक है बेटा, बेटा ये डिक्लेरेशन ना फॉर्म नंबर, ये याद रखना, फॉर्म नंबर एस एच नाइन में जाएगा ये डिक्लेरेशन। इसको साइन करेंगे एटलीस्ट टू डायरेक्टर्स, जिसमें से एक मैनेजिंग डायरेक्टर होना चाहिए अगर है तो। और ये डिक्लेरेशन देखो किसके पास फाइल होगा, आरओसी के पास, stating that it will not be rendered insolvent within next one year, मतलब अगले एक साल के अंदर अंदर आप इंसॉल्वेंट घोषित नहीं करे जाओगे। ये डिक्लेरेशन बेटा आपको देना पड़ेगा आरओसी को। मैं दोबारा बोल देता हूं बेटा, बेटा कंपनी के पास जो कैश था, ठीक है, उस कैश से तो कंपनी ने सिक्योरिटीज को बाय बैक कर लिया, ठीक है, तो कंपनी के पास अब कैश क्या हो गया, खत्म। अब कल को अगर लाइबिलिटीज को पैसा देना पड़ेगा तो बेटा लाइबिलिटीज को पैसा कहां से दोगे, कैश तो खत्म हो गया, तो लाइबिलिटीज तो बेटा जितनी भी हैं हल्ला करेंगी ना वो सब की सब। तो बेटा गवर्नमेंट कह रही है आरओसी को एक डिक्लेरेशन दे दो कि अगले एक साल के अंदर अंदर आपकी फाइनेंशियल पोजीशन स्ट्रांग रहेगी, अगले एक साल के अंदर अंदर आपके पास सफिशिएंट कैश होगा in order to pay off your liabilities. ये डिक्लेरेशन आपको देना है फॉर्म एस एच नाइन में, साइन होगा दो डायरेक्टर्स का, जिसमें से एक मैनेजिंग डायरेक्टर होना चाहिए अगर कोई है तो। किसके पास फाइलिंग होगी, आरओसी के पास। और बेटा अगर लिस्टेड कंपनी है ना तो ये डिक्लेरेशन सेबी के पास भी फाइल होगा लिस्टेड कंपनी के केस में। समझ आया पर्पस, समझ आया क्यों हम डिक्लेरेशन दे रहे हैं। फिर एक्सटिंक्शन ऑफ शेयर्स, ध्यान से सुनना, सिंपल बात। The company shall extinguish and physically destroy the shares bought back within seven days of completion of buyback. अब सुनो बेटा, आपने बायबैक कर लिया, आपने अपनी शेयर्स को, आपने अपने शेयर्स को बायबैक कर लिया, तो बेटा एक बात बताओ, जिनसे, जिनसे आपने शेयर्स को बायबैक करा है वो सब आपको क्या लौटाएंगे? शेयर सर्टिफिकेट्स जो आपने उनको दिए थे at the time of issue, वो शेयर सर्टिफिकेट्स वो लोग आपको लौटा देंगे। अब कंपनीज एक्ट कहता है कि जो शेयर सर्टिफिकेट्स उन्होंने आपको लौटाए हैं ना, उन्हें बेटा फाड़ के कचरे के डब्बे में फेंकना है, डिस्ट्रॉय करना है उन शेयर सर्टिफिकेट्स को। कितने डेज के अंदर अंदर बेटा? Within seven days of completion of buyback. तो बायबैक कंप्लीट होने के सात दिनों के अंदर अंदर आपको वो शेयर सर्टिफिकेट्स फिजिकली डिस्ट्रॉय करने पड़ेंगे, फाड़ के फेंकने पड़ेंगे। अच्छा, prohibition on further buyback. Further offer of buyback shall not be given within one year of closure of preceding offer of buyback. बेटा इसे हम ना कूलिंग पीरियड भी कहते हैं, कूलिंग पीरियड, ठीक है। क्या मतलब होता है कूलिंग पीरियड का? बेटा कंपनीज एक्ट कहता है कि आपने बायबैक कर लिया, आपने बायबैक कर लिया, अब एक साल तक, एक साल तक ठंडे होके बैठ जाओ, ठंडे होके बैठ जाओ, मतलब अगले एक साल तक आप बायबैक नहीं कर सकते। बेटा ऐसा होता था ना बचपन में, हम लोग अपनी फैमिली के साथ सपोज अब्रॉड गए वेकेशंस पे, ठीक है, पापा का बेटा अच्छा खासा खर्चा हुआ 4-5 लाख रुपए का, पूरी फैमिली को अब्रॉड घुमाने में 4-5 लाख रुपए का खर्चा हुआ। तो बेटा पापा जब वापस आते थे ना वेकेशन से, तो पता क्या बोलते थे? एक साल तक अब नाम मत लेना, अगले साल बात करना। तो पापा क्या कह रहे हैं, अब घूम के आ गए ना, अब एक साल तक ठंडे होके बैठ जाओ, बहुत खर्चा हो गया है, अब एक साल बाद बात करना। कंपनीज एक्ट भी बेटा कंपनी को यही कह रहा है, बायबैक कर लिया, खर्चा कर लिया, अब एक साल तक ठंडे होके बैठ जाओ, एक साल तक बायबैक का नाम मत लेना। एक साल कहां से बेटा? Within 1 year of closure of preceding offer of buyback. तो previous offer of buyback, offer जब क्लोज हुआ था ना बेटा, ऑफर जब क्लोज हुआ था बेटा, ऑफर ओपन कब तक रहता है? मिनिमम 15 दिन, मैक्सिमम 30 डेज। तो जिस डेट को ऑफर क्लोज हुआ था पिछला वाला, वहां से एक साल तक आप दोबारा बायबैक नहीं कर सकते। Prohibition on further issue. The company shall not make a further issue of same kind of securities within next 6 months by way of bonus shares or issue of shares as stock option, sweat equity shares or conversion of preference shares or debentures into equity shares. ठीक है बेटा, उन्होंने पता है क्या कहा है कि बायबैक कंप्लीट होने के ना, बायबैक कंप्लीट होने के 6 महीने तक, 6 महीने तक आप कोई भी, कोई भी नई सिक्योरिटीज, कोई भी नई सिक्योरिटीज आप इशू नहीं कर सकते। Neither by way of bonus, bonus issue नहीं कर सकते आप, एम्प्लॉय स्टॉक ऑप्शन स्कीम के तहत शेयर्स इशू नहीं कर सकते आप, स्वेट इक्विटी शेयर्स इशू नहीं कर सकते आप, प्रेफरेंस शेयर्स और Debentures को इक्विटी में कन्वर्ट नहीं कर सकते अगले 6 महीने तक। रिस्ट्रिक्शन है बेटा, प्रोहिबिशन है। फिर रजिस्टर ऑफ बायबैक कर देना, रजिस्टर ऑफ बायबैक है ये बेटा, register of buyback. The company shall maintain a register in form number SH9 containing the following particulars. Containing the following particulars. बेटा रजिस्टर ऑफ बायबैक क्या कह रहा है कि company shall maintain, company shall maintain a register in form number, sorry ये एस एच नाइन नहीं है बेटा, ये एस एच टेन है, मिसप्रिंट है। In form number S H ten containing the following particulars. तो बेटा कंपनीज एक्ट कहता है आपको एक रजिस्टर, कंपनी को एक रजिस्टर, बायबैक का एक रजिस्टर मेंटेन करना पड़ेगा फॉर्म नंबर एस एच टेन में। अच्छा, उसमें बेटा क्या-क्या बातें आएंगी? सिक्योरिटीज बॉट बैक, कौन-कौन सी सिक्योरिटीज को आपने बाय बैक करा, consideration paid for securities bought back, मतलब कंसिडरेशन आपने सिक्योरिटीज के लिए कितना पे करा। जैसे मेरे वाले एग्जांपल में एक शेयर का हम पंद्रह रुपए पे कर रहे थे, तो इसी को हम क्या कहते हैं, buyback price पर शेयर, बायबैक प्राइस। आप सिक्योरिटी को बायबैक किस प्राइस पे कर रहे हो, date of cancellation of securities, date of extinguishing and physically destroying the securities. ऊपर हमने पढ़ा था ना बेटा, बायबैक कंप्लीट होने के सात दिनों के अंदर अंदर आपको शेयर सर्टिफिकेट्स को फिजिकली डिस्ट्रॉय करना पड़ता है, तो कौन सी डेट को डिस्ट्रॉय करा आपको बताना पड़ेगा। Any other particulars as may be prescribed. तो ये चीजें आपके रजिस्टर ऑफ बायबैक में आपको मेंटेन करनी पड़ेंगी। अदर कॉम्प्लायंसेस, लिस्टेड कंपनीज को बेटा सेबी के रेगुलेशंस को कंप्लाई करना पड़ेगा, अनलिस्टेड के ऊपर सेबी अप्लाई नहीं करता तो उसको सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा बनाए गए रूल्स को कंप्लाई करना पड़ेगा। रिटर्न ऑफ बायबैक बेटा, after completion of buyback the company shall within thirty days file a return in form number S H eleven है बेटा, ये S H eleven containing such particulars as may be prescribed. तो बेटा बायबैक कंप्लीट होने के थर्टी डेज के अंदर अंदर आपको आरओसी के पास एक रिटर्न ऑफ बायबैक फाइल करनी पड़ेगी फॉर्म नंबर एस एच इलेवन में, ठीक है। और ये रिटर्न किसके पास फाइल होगी?
आरओसी के पास in case of unlisted companies, और अगर लिस्टेड हैं तो आरओसी और सेबी दोनों के पास, ठीक है। और लास्ट आता है पेनल्टी फॉर डिफॉल्ट। बेटा कंपनी के ऊपर फाइन लगेगा मिनिमम 1 लाख है, मैक्सिमम 3 लाख रुपए, और जो कंसर्न्ड ऑफिसर है उसे इंप्रिजनमेंट हो सकती है 3 साल तक की, या फाइन लग सकता है मिनिमम 1 लाख, मैक्सिमम 3 लाख, या फिर दोनों हो सकते हैं। तो बेटा मेरे ख्याल से बातें क्लियर हुई हैं, जो मेन मेन बातें हैं वो बेटा हमने डिटेल में डिस्कस करी है, ठीक है, पक्का क्लियर हुआ? तो आपका बेटा इसी के साथ सेक्शन 68 हमारा फिनिश हो गया। बाकी हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करते हैं। Till then thank you.